Welcome to Mr. Bollywood. दोस्तों, आज हम ऐसे शख्सियत के बारे में जानेंगे जो कि अपने फैंस के लिए भगवान माने जाते हैं और हम जब भी उनका नाम लेते हैं हमारे सामने एक सुपरस्टार की छवि नज़र आती है, जिन्हें हम आज सुपरस्टार Rajinikanth के नाम से जानते हैं। तो इस वीडियो में हम आज Rajinikanth के परिवार से जुड़े लोगों के बारे में जानेंगे। दोस्तों, Rajinikanth का जन्म सन 1950 में कर्नाटक के एक मराठा परिवार में हुआ था और उनके पूर्वज महाराष्ट्र के पुणे से बिलोंग करते थे, जिसके कारण उनके मराठी और कन्नड़ दोनों ही भाषाएं बोलनी आती थी। Rajinikanth का पहला नाम शिवाजी राव गायकवाड़ है, जो कि महाराज छत्रपति शिवाजी से प्रेरित है। अगर हम Rajinikanth के अभिनय के प्रति रुचि की बात करें तो Rajinikanth शुरू से ही एक्टिंग के करियर में हाथ आजमाना चाहते थे, जिसके कारण उनके दोस्त राज बहादुर ने उनका दाखिला चेन्नई के एक फिल्म संस्थान में करवा दिया और साथ ही राज बहादुर Rajinikanth का फीस भी देते थे, क्योंकि उन दोनों Rajinikanth अपना फीस देने के लायक नहीं थे और उन्होंने अपने स्ट्रगलिंग डेज में कई छोटे-मोटे काम भी किए थे, जिनमें बढ़ई और बस कंडक्टर जैसे काम भी शामिल हैं। जब Rajinikanth ने चेन्नई के फिल्म इंस्टीट्यूट में एडमिशन लिया था, तभी उनकी मुलाकात डायरेक्टर के बालाचंदर से हुई थी, जिन्होंने कि Rajinikanth को फिल्मों में बड़े छोटे रोल्स दिलाया। हालांकि तमिल भाषा Rajinikanth को बहुत कम आती थी, क्योंकि वो ज़्यादातर मराठी बोलते थे, मगर बाद में उन्होंने तमिल भाषा में महारत हासिल कर ली। और साल 1975 में वो वक्त था जब Rajinikanth अपनी पहली तमिल फिल्म अपूर्व रंगालाल में सुपरस्टार कमल हसन को साथ नजर आए थे। मगर Rajinikanth को 1980 की फिल्म Billa से अपनी पहली सफल फिल्म मिली, जो कि अमिताभ बच्चन की फिल्म डॉन की रीमेक थी। अगर Rajinikanth के फैमिली की बात करें तो Rajinikanth की मां जीजाबाई एक हाउसवाइफ थी और उनके पिता रामोजी राव गायकवाड़ एक पुलिस कांस्टेबल थे, जिनकी कुल चार संतानें थीं, जिनमें तीन बेटे और एक बेटी भी थी। Rajinikanth अपने भाई बहन में सबसे छोटे थे। बड़े भाई का नाम सत्यनारायण राव और नागेश्वर राव है और बहन का नाम अश्वत्थ बालू भाई है, जो कि अपनी ज़िंदगी एक आम आदमी की तरह जीती हैं। Rajinikanth की पत्नी की बात करें तो उन्होंने साल 1981 में लता Rajinikanth से शादी कर लिया था, जो कि एक कॉलेज गर्ल थी। और एक बार जब लता Rajinikanth को Rajinikanth का इंटरव्यू लेने भेजा गया, तब वो Rajinikanth को काफ़ी पसंद आई थी, जिसके बाद इन्होंने एक दूसरे से शादी कर लिया, जिससे कि लता और Rajinikanth के घर दो बेटियों ने जन्म लिया, जिनका नाम ऐश्वर्या Rajinikanth और Soundarya Rajinikanth रखा गया। Rajinikanth की बड़ी बेटी ऐश्वर्या तमिल सिनेमा में डायरेक्टर और प्लेबैक सिंगर के रूप में जानी जाती हैं और इन्होंने तमिल फिल्म इंडस्ट्री में तीन, वाई राजा वाई और सिनेमा वीरन जैसी फिल्में डायरेक्ट कर रखी हैं।
जिनमें से एक फिल्म तीन का song why this Kolaveri Di release होते ही इंटरनेट सेंसेशन बन गया था। साथ ही ये स्टार विजय चैनल पर आने वाले रियलिटी डांस शो जोड़ी नंबर वन की जज भी रह चुकी हैं। अगर ऐश्वर्या के पर्सनल लाइफ की बात करें तो इनकी शादी तमिल फिल्म इंडस्ट्री के स्टार Dhanush से साल 2004 को कर दी गई थी, जिसके बाद के साल 2006 में इनके बड़े बेटे यात्रा और साल 2010 में इनके छोटे बेटे लिंगा ने जन्म लिया। और अगर Dhanush की बात करें तो उनका असली नाम वेंकटेश प्रभु कस्तूरी राजा है। साथ ही इनकी फिल्मों में फाइट सीन्स के दौरान मार्शल आर्ट्स की झलक दिखती है, जिसके कारण इन्हें फैंस इंडियन ब्रूसली के नाम से भी बुलाते हैं। Dhanush का जन्म साल उन्नीस सौ बिरासी में तमिल फिल्म डायरेक्टर कस्तूरी राजा के यहाँ हुआ था, जिन्होंने कि अपने करियर की शुरुआत घर से भागकर किया था और फिर चेन्नई आने के बाद इन्होंने तमिल इंडस्ट्री में काम करना शुरू कर दिया। Dhanush के एक भाई भी हैं जिनका नाम Selvaraghavan है और ये तमिल फिल्म्स में डायरेक्शन और स्क्रीन राइटिंग का काम करती हैं। और साल 2002 की तमिल फिल्म थुल्लुवादो इलामाई की स्क्रिप्ट को भी Selvaraghavan ने ही लिखा था, जिसमें कि Dhanush और Selvaraghavan के पिता कस्तूरी राजा ने डायरेक्शन का काम किया था और Dhanush ने लीड रोल प्ले किया था। इसके अलावा Selvaraghavan ने Dhanush के साथ कांधन कोंदलई, सेवन जी रेनबो कॉलोनी, पदुपेट्टई और मयक्कम इन्ना जैसी तमिल फिल्मों को डायरेक्ट भी किया है, जिनके लिए उन्हें काफ़ी तारीफ़ें मिली थी। हालांकि अगर हम Dhanush की पहले फिल्म की बात करें तो वो फिल्म थी साल 2002 की थुल्लुवादो इलामाई, जिसके बाद Dhanush ने पोलाधावन और यारादी नी मोहिनी जैसी सुपरहिट फिल्में देकर खुद को एक आने वाला सुपरस्टार साबित कर दिया। और इनकी तमिल फिल्म थ्री का song why this Kolaveri Di India का पहला ऐसा सॉन्ग बना जिसे कि यूट्यूब पर 100 मिलियन से भी ज़्यादा व्यूज़ मिला हो। साथ ही Dhanush उन गिने चुने साउथ एक्टर्स में से एक हैं जिन्हें कि बॉलीवुड में भी सक्सेस मिला हो। Dhanush ने साल 2013 में रांझणा फिल्म से बॉलीवुड में अपना डेब्यू किया था, जिसे कि आनंद एल राय ने डायरेक्ट किया था और ये फिल्म एक बहुत बड़ी हिट साबित हुई थी, जिसके लिए Dhanush को फिल्मफेयर अवार्ड्स में बेस्ट मेल डेब्यू और बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया था। इसके अलावा Dhanush एक सक्सेसफुल एक्टर बनने के बाद उन्होंने वंडर वर्ल्ड फिल्म्स नाम से एक प्रोडक्शन हाउस भी खोल रखा है, जिसके अंडर वो अपनी फिल्मों को बनाते हैं। साथ ही साल 2017 की फिल्म पा पांडी से उन्होंने डायरेक्शन में भी अपना कदम रखा। तो दोस्तों चलिए अब बात करते हैं Rajinikanth की छोटी बेटी सौंदर्या के बारे में, जिनका जन्म साल उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था और ये एक प्रोड्यूसर, ग्राफिक डिजाइनर और डायरेक्टर भी हैं, जो कि तमिल फिल्म इंडस्ट्री में काम करती हैं। इन्होंने ओकर फिल्म प्रोडक्शंस नाम का एक प्रोडक्शन हाउस भी खोल रखा है और एक ग्राफिक डिजाइनर होने के कारण सौंदर्या अपने पिता Rajinikanth की फिल्मों के टाइटल्स को भी डिजाइन किया करती हैं। साथ ही वार्नर ब्रोस एंटरटेनमेंट ने सौंदर्या के film production company Ochre Studios के साथ एक एग्रीमेंट भी साइन किया था, जिसके अंडर तमिल फिल्मों को बनाया और डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। इसके अलावा सौंदर्य पहले सुल्तान दी वॉरियर नाम के एक थ्री डी एनिमेटेड फिल्म से डायरेक्शन में अपना डेब्यू करने वाली थी, जिसमें कि Rajinikanth को लीड रोल के लिए फाइनल किया गया था, मगर ये फिल्म किसी कारण बंद हो गई। जिसके बाद कि फिर सौंदर्य ने इंडिया की पहली मोशन कैप्चर फिल्म कोचांडिया को डायरेक्ट किया, जिसमें कि Rajinikanth लीड रोल प्ले कर रहे थे। सौंदर्य के निजी ज़िंदगी की बात करें तो इनकी शादी साल 2010 में अश्विन रामकुमार से हुई थी, जो कि एक इंडस्ट्रियलिस्ट हैं और इन दोनों का एक बेटा भी है। मगर साल 2017 में किसी आपसी झगड़े के कारण इन दोनों ने तलाक ले लिया और फिर साल 2019 में सौंदर्य ने विशागन वैनन मूडी के नाम के एक एक्टर और बिजनेसमैन से शादी कर लिया। तो दोस्तों ये था सुपरस्टार रजनी के और उनके परिवार के कुछ छोटी बड़ी जानकारी। अगर जो मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।